लो गाइज आज का वीडियो किस टॉपिक पर होने वाला है किस टॉपिक पर होने वाला है आप ही बोल लो क्या बोलना बता वोलना क्या बोल क्या यह यह मेक बूक किसमान तोर रही जाते हैं फाइनली मैक बूक एयर आ गया है दो दिन पहले मैंने ओडर किया था और कल मुझे रिसीव हो गया पड़ कल मैंने ओपन नहीं किया तो आज आप लोगों के सामने ओपन करता हूं और दिखाता हूं मैक बूक किया इस पर स्विच करने का मुझे ये कितने का पड़ा ये सब चीजे मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगा बट मुझे बहुत सस्ता पड़ा Amazon पर जो प्राइस था उससे मुझे 9000 सस्ता पड़ा तो कैसे सस्ता पड़ा वो सब चीजे मैं आपको बाद में दिखाता हूँ सबसे पहले अन्बॉक्सिंग करते हैं अन्बॉक्सिंग करने के बाद मैं आपको बताऊंगा कि क्यों 8-9 साल मैंने विंडोस यूज़ करने के बाद मैकबुक एयर पे शिफ्ट किया है स्विच किया है बॉक्स में मैनुवल है चार्जर अडप्टर है इसको ओपन करते हैं यह है चार्जर और यह इसका अडप्टर यह इसकी एक्स्टेंशन केबल है अगर इसको आपको एक्स्टेंड करके लॉंग करना है तो आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं और पावर प्लग लगा सकते हैं अगर नहीं करना है तो आप शिर्फ इसको ही कनेक्ट कर सकते हैं इसको आप इस तरह कनेक्ट कर सकते हैं तो अब टाइम आ गया इसको उपन करने का configure कर दिया और अब बात करते हैं इसको लेने का रीजन क्या था और कितने का पड़ा तो इसको लेने का बेसिक रीजन यही थे कि मेरा जो यह लैप्टॉप था सोनी बायोगा तो इसमें मुझे एडिटिंग करने में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम आ रही थी इसमें हो क्या रहा था कि जब भी कुछ भी कोई ट्रांजिशन लगाते थे या कुछ एफेक्ट डालते थे तो एफेक्ट डालने के बाद यह हैंग करने लगता था और रेंडर इडिटर होता है जो एपल का ही है आई मुवी एडिटर में एडिट करने के बाद मुझे बहुत स्मूथ ऑपरेशन लगा रेंडरिंग टाइम भी बहुत ज्यादा नहीं था मैं आट-दस साल से विंडोज यूज कर रहा था विंडोज सिस्टम यूज कर रहा था ले लिया जाए इसके कुछ वेनिफिट्स भी है इसके जो यूज करने पर इसमें जो स्टेबिल्टी विलती पर्फॉर्मेंस अच्छी मिलते उसके कुछ रीजन्स में होता क्या है कि जब हम विंडोज यूज करते हैं तो विंडोज में अलग-अलग अगर हम फिल्मोरा य मैक बुक है एपल का ही आई मूवी अडिटर है और जो सॉट्वेर भी है नॉर्मली जो यूज करते हैं तो वह भी एपल के ही रहते तो इसकी बज़ए से इस्टबिल्टी अच्छी आती है और कई सारे और भी रीजन है कई और भी बेनिफिट्स है इसका जो चार्जर है व सब्सक्राइब आप इसको करेंगे तो यह जल लए होगी यह लाइट सिर्फ इसी मॉडल में है इसके बाद के जितने बी अड्वांस मॉडल आये अपल ने यह बंद कर दी तो यह लाइट और किसी में नहीं मिलती है तो अगर इसको फील करना है तो आपको यहीं देना पड बट जो नए एडवांस सिस्टम आ रहे हैं एपल के मैक बूक प्रो या मैक बूक एयर उनमें किसी में भी यह पोर्ट नहीं है सिर्फ आपको यूएसबी इसको लेने का मेन रीजन यह भी था कि मुझे अगर वीडियो बनाने के बाद डाटा कॉपी करना तो इसली मैं इसके थुरू कर सकता हूं यूएसबी पोर्ट के थुरू कर सकता हूं अलग से मुझे करेक्टर वगरा लगाने की जुरूत नहीं है मुझे ब्लॉक की एडिटि करनी है तो इसके लिए आप फाइनल कट प्रो बाई कर सकते हैं वह भी अपल का है और इस पे बहुत अच्छा स्मूज चलेगा बट यह सिस्टम फोर के अडिटिंग के लिए नहीं होता है इसमें अगर आप फोर के अडिटिंग करेंगे तो नहीं होगी बहुत प्रॉब्ल खोलें तो भी 99-100% ही बैटरी मिलेगी जबकि विंडोस सिस्टम में ऐसा नहीं होता विंडोस में बैटरी बहुत जल्दी ड्रेन होती है तो मैकबूक एयर का बैटरी बैकप बहुत अच्छा है उसके बाद इसका जो कीबोर्ड है वह बैकलेट सिस्टम वेज़ है तो अग इसका बहुत ही अच्छा है अब बात करते हैं एक important feature apple ecosystem की actually होता क्या है कि अगर आपके पास iPhone है और MacBook Air है और आप दोनों ही चीजें same network से connected हैं तो अगर आप किसी floor पे या किसी room में MacBook पे काम कर रहे हैं आपका phone आपके पास नहीं है तो भी इस पे जो phone call आईगी आप उसको attend क कर सकते हैं बात कर सकते हैं उसके अलावा कई और वी features होते हैं जैसे अगर आपने iPhone से कोई photo click की तो वह immediately आपको MacBook में मिल जाएगी और अगर कोई MacBook में कोई काम कर रहे हैं उसको आप iPhone में डाल सकते हैं तो Apple का जो एक ecosystem बनता है वो इतना secure safe और easy होता है कि लोग एक बार Apple के system क यूज करने के बाद दूसरे Windows या Android system की और में ही जाते हैं अब बात करते हैं प्राइस की मुझे इतना सस्ता कैसे पड़ा इसका एक्च्वल प्राइस ए 84,000 अगर आप online store में जाएंगे Apple का outlet पे जाएंगे तो यह आपको पड़ेगा 69 to 70,000 का online store पे इसका जो प्राइस है व इसकी जो मैंने payment की थी वो की थी SBI के debit card से और Amazon की जो sale चल लाई है उसमें मुझे 2000 का discount मिल गया था debit card से पे करने पे उसके बाद मेरे पास एक Sony वायो का ही दूसरा laptop था 2011 model मैंने उसको buyback में दिया वो 7,000 में चला गया तो total मुझे जो benefit हुआ है वो 9,000 का हुआ है 9,000 के अब मुझे जो इसका actual price पड़ा वो पड़ा 46,000 गया अगर आपको इससे relative कोई भी question है कुछ भी पूछना है तो आप comment में पूछ सकते हैं मिलते हैं next video में तब तक के लिए good bye